नमस्कार दोस्तों तो मार्केट में लगातार गिरावट जारी गिरावट जारी होने के दो मेन रीज़न है। देखिए, एक तो जो ऑयल से रिलेटेड खबर आनी थी वो नहीं आई है। दूसरा, वॉर के रिगार्डिंग एक और खबर आई है जो कि काफ़ी डिस्टर्बिंग है, मतलब डिस्टर्बिंग इन द सेंस कि यूरोप पे खतरा थोड़ा थोड़ा मंडरा रहा है। तो क्या हुआ एक्चुअली में, RUCHI SOYA मैंने आपको बताया था कि आप मत खरीदिए, अभी तो बेचने का ही टाइम है क्योंकि प्राइस एफपीओ का जो भी था बहुत नीचे आया, तो सावधान रहिए, उसमें स्टील स्टॉक ऊपर जाएंगे अभी। तो जो RUSSIA है, RUSSIA ने साफ कह दिया कि जो भी टॉक्स हुई हैं यूक्रेन के साथ उनमें कुछ भी ब्रेक थ्रू नहीं मिली अभी तक। तो मीनिंगफुल अगर ब्रेक थ्रू नहीं मिली है, इसका मतलब यह है कि वो और लंबी खिंचेगी, वो और लंबी खिंचेगी तो क्या बढ़ेगा? आप जानते हैं प्राइसेस बढ़ेंगे गुड्स के, गुड्स के प्राइसेस बढ़ने का इम्पैक्ट सारे बिजनेसेस पे थोड़ा थोड़ा पड़ेगा। बट मेन जो खबर आई थी सुबह आई थी कि अमोनिया का जो लीक हो गया है ईस्टर्न यूक्रेन में, ईस्टर्न यूक्रेन में एक्चुअली में पाँच किलोमीटर के एरिया में ये लीक का इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो ये खबरें जो आ रही हैं कि ईस्टर्न बॉर्डर पे भी इम्पैक्ट पड़ रहा है, तो यूरोप के लिए भी खतरा बढ़ रहा है। तो ये एक पैनिक सेलिंग होगी अब कुछ दिन तक, अगर ऐसे ही चलता रहता जब तक इनका कोई सोल्यूशन नहीं निकल जाता। बाकी आपको पता ही है, अभी आप फार्मा, स्टील इन स्टॉक में जा सकते हैं और ऑयल जो प्राइसेस हैं वो बहुत इम्पैक्ट कर रहे हैं। CRUDE ऑयल एक सौ बारह तेरह फिर से पहुंच गया है जो सौ डॉलर पे आ गया था, तो ये इम्पैक्ट डालेगा। बट जब तक सोलह आठ सौ नहीं तोड़ता है तब तक कोई डरने की ज़्यादा बात नहीं है। सोलह आठ सौ बहुत अच्छा सपोर्ट लेवल है, वहाँ तक जाइए और अच्छे स्टॉक में शाम को एक वीडियो बनाऊंगा, सारी वीडियो देखा कीजिए। सुबह ही मैंने वीडियो डाली थी, वो भी देखिएगा, बहुत ज़रूरी है। शाम को एक वीडियो डालूंगा जिसमें पांच स्टॉक बताऊंगा जो कि इससे अनछुए हैं, बल्कि एक्चुअली में अपोजिट है, आपको प्रॉफिट दिलवाएंगे इस मार्केट में भी, वो भी ज़रूर देखिएगा।